इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जिससे हृदय के लिए पूरे शरीर में रक्त पंप करना आसान हो जाता है। इससे आप में हौट अटैक या स्ट्रोक होने का जोखिम कम हो जाएगा। डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसे रोज नियमित रूप से एक तैस समय पर लेना बहतर होता है। करने के लिए आपको नहीं कहता। आप एक्टिव रहकर धूम्डपान बंद कर और कम नमक व कम वसा वाला भोजन लेकर अपनी जीवन शेली में कुछ बदलाव करें। इससे दवा को बहतर तरीके से काम करने में मदद मिलती है। इस दवा के सबसे सामानने साइड इफेक्ट में आपके टकनो या पैरों यानि की इडिमा में सूजन, सिर्दर्द, नींदाना, चक्कराना, ठकान, स्वाद में बदलाव और पेट खराब होना शामिल है। चूंकि इससे नींदाना और चकराना हो सकता है। इसलिए जब तक यह पता नहीं चल जाए कि यह दवा आपको किस प्रकार प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या मान से के कागरता की आवश्यक्ता वाला कोई काम न करें। अगर आप साइड इफेक्ट से परेशान है या इन में कोई सुधार होता दिखाई नहीं देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा क से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। इस दवा का इस्तिमाल करते समय आपको अकसर ब्लड प्रेश चेक कराना होगा और किद्नी फंक्शन का भी टेस्ट कराना पड़ सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच